गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab padhega india में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Railway model set number 10। अगर आपने अभी तक पीछे के सारे मॉडल सेट नहीं देखे हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, जो कि आपके आने वाले सारे एग्जाम्स जिसमें gk gs का पोर्शन है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। चलिए, लेकिन इससे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। वो कह रहा है विजयनगर के शासक कृष्णदेव राव ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। अब देखिए ये याद रखिएगा कि इसमें जो कुली कुतुब शाह था वो पराजित हो गया था, ठीक है। और कृष्णदेव राव से एक चीज और याद रखिएगा, जो तेनालीराम थे, ठीक है, तेनालीराम रामकृष्ण जो थे वो इसी के दरबार में रहते थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई देता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हम नहीं देख सकते हैं। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि दोपहर में जो 12 बजे रहता है वो सूर्य जो रहता है वो हमारे सर के ठीक ऊपर रहता है, और इसके कारण क्या होता है कि प्रकाश का जो अपवर्तन होता है वो वर्षा के बूंदों में नहीं हो पाता है और इसके कारण इंद्रधनुष दिखलाई नहीं देता है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number third. Question number third कह रहा है दाढ़ी बनाने के लिए काम में लाते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा अवतल दर्पण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। देखिए अवतल दर्पण से और एक चीज याद रखिएगा कि अवतल दर्पण में जो निकट रखी हुई वस्तु होती है, ठीक है, उसका सीधा प्रतिबिंब बनता है और बड़ा बनेगा उसके साइज से और आभासी बनेगा, ठीक है, आभासी प्रतिबिंब बनेगा। और इसी के कारण इसका उपयोग जो होता है वो टॉर्च में किया जाता है, ठीक है, गाड़ी के हेडलाइट में यूज किया जाता है इसको, और डॉक्टर के द्वारा पेशेंट के जांच संबंधित में भी इसका यूज किया जाता है। अगर हम बात यहीं पे समतल दर्पण का कर लेते हैं तो समतल दर्पण की अगर हम बात करते हैं तो समतल दर्पण में जो होता है वो प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है। प्रतिबिंब कहाँ बनता है? दर्पण के पीछे बनता है और उतना ही दूरी पर बनेगा जितनी दूरी पर वो सामने रखा गया है। और साथ ही साथ वो कैसा बनेगा? काल्पनिक बनेगा और वस्तु के बराबर बनेगा, वस्तु के बराबर बनेगा। अगर बात यहीं पे हम उत्तल दर्पण की कर लेते हैं तो उत्तल दर्पण से याद रखिएगा इसका यूज किया जाता है साइड मिरर में, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, साइड मिरर में इसका यूज किया जाता है, ठीक है। और इसमें जो प्रतिबिंब होता है वो कहाँ बनता है? दर्पण के पीछे बनता है, वस्तु से छोटा बनेगा और जो होगा वो सीधा और आभासी होगा, सीधा एवं आभासी होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है निम्न गैस को आंसू गैस की तरह काम में लाते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी इसमें ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा, ये इसका ऑप्शन नंबर होगा सी, यानी एसओ टू, ठीक है, एसओ टू इसका सही आंसर होगा।
ये जनरली सल्फर के कारण होता है, ठीक है। इसमें सल्फर प्रेजेंट रहता है और सल्फर के कारण ही क्या होता है, आंख में आंसू आता है, ठीक है। और इसका उपयोग कहाँ करते हैं, इसका उपयोग भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पुलिस के द्वारा किया जाता है, इसी का उपयोग। अगर हम बात सी एल टू की करते हैं, मतलब क्लोरीन की बात करते हैं, तो इसको ड्रिंकिंग वाटर को क्लीन करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, लाइसोजाइम, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे लैक्टिक अम्ल की कर लेते हैं तो लैक्टिक अम्ल क्या होता है, इसी के मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल जमा होने के कारण ही मनुष्य को थकान महसूस होता है, ठीक है। अगर हम विटामिन के की बात कर लेते हैं तो ये रक्त थक्का बढ़ाता है हमारे शरीर में। अगर हम लिम्फोसाइट की बात कर लेते हैं तो ये क्या करता है, रुधिर के प्लाज्मा में एंटीबॉडी निर्माण करता है। क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है रक्त जमने में कौन सा तत्व सहायक होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कैल्शियम, ठीक है। कैल्शियम की अगर हम बात करते हैं तो इसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी होता है और इस ये कैल्शियम के कमी से ही क्या होता है, हाइपोकैल्सीमिया रोग होता है, ठीक है। और इसी की कमी से किसी को हाई बीपी की जो प्रॉब्लम होती है वो कैल्शियम की कमी के ही कारण उसको हाई बीपी होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है मानव शरीर में कौन सी ग्रंथि उत्तेजना से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अधिवृक्क ग्रंथि, ठीक है। अगर हम लोग बात करते हैं अधिवृक्क ग्रंथि को तो कभी-कभी इंग्लिश में भी दिया रहता है ऑप्शन, तो याद रखिएगा इसको एडर्नल ग्लैंड बोलते हैं, ठीक है, एडर्नल ग्लैंड बोलते हैं। इसके दो पार्ट होते हैं एडर्नल ग्लैंड के, ठीक है। पहले पार्ट को बोला जाता है कॉर्टेक्स और सेकंड पार्ट को बोला जाता है मेडुला। क्लियर है। चलिए, और ये अधिक्रिय जो एडर्नल ग्लैंड होता है वो स्थित कहाँ होता है, ये गुर्दे के ऊपर स्थित होता है। और इसका जो मुख्य कार्य होता है वो यही होता है कि तनाव की स्थिति में ये क्या करता है, हार्मोन निकालता है, हार्मोन स्रावित करता है, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शन की कर लेते हैं, अग्नाशय की अगर हम बात यहीं पे करते हैं तो अग्नाशय को क्या बोला जाता है, पैनक्रियाज बोला जाता है। और ये क्या है, खाना पचाने के लिए एंजाइम होता है, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, पाचक रस भी बोला जाता है, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे दूसरे ऑप्शन की कर लेते हैं पीयूष ग्रंथि के, तो इसको बोला जाता है पिट्यूटरी ग्लैंड, या फिर इसको मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। इसका जो भार होता है वो लमसम याद रखिएगा 0.69 के आसपास होता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसी भी तैलीय फर्श पे चलना मुश्किल हो जाता है क्यों? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि घर्षण बल बहुत कम हो जाता है, ठीक है। देखिए अगर हम बात करते हैं घर्षण का, तो घर्षण है क्या, एक प्रकार का विरोधी बल है, ठीक है, जो वस्तु के गति का विरोध करता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बीज का होता है। अगर हम लोग बात करते हैं घास की, तो घास के अध्ययन को बोला जाता है एग्रो एस्ट्रोलॉजी, ठीक है, एग्रो एस्ट्रोलॉजी। और अगर वार्षिक वलयों को बोला जाता है तो इसके अध्ययन को बोला जाता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। अब परागकण के अध्ययन को बोला जाता है पैलिनोलॉजी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है निम्न में से कौन सा हार्मोन एक स्टेरॉयड है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी एस्ट्रोजन। ठीक है, और ये एस्ट्रोजन प्राप्त कहाँ से होता है? ये कोलेस्ट्रॉल से प्राप्त होता है, कोलेस्ट्रॉल से प्राप्त होता है। ठीक है, और ये तीन अंतःस्रावी अंगों के द्वारा निर्मित होता है। वो तीन अंतःस्रावी कौन कौन से? एक होता है टेस्टिस, एक होता है ओवरी और एक होता है एडर्नल। यही तीन अंगों के द्वारा ये निर्मित होता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज, जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के रूप में प्रसिद्ध हुआ था, की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर, ये देखिए इसका ऑप्शन नंबर है बी, ये गलत यहाँ पे लिखा गया है। इसका सही आंसर है सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो ये है कहाँ? ये उत्तर प्रदेश में अलीगढ़ जिला में स्थित है। और इस फिर 1920 में इस अलीगढ़ जिला को, मतलब अलीगढ़ कॉलेज को विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है महावीर जैन की मृत्यु निम्नलिखित में से किस नगर में हुई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, पावापुरी। और ये पावापुरी है कहाँ? राजगीर के निकट में है। ठीक है, राजगीर के नजदीक में ही है ये। अब अगर बात हम महावीर जैन की कर लेते हैं तो महावीर जैन से एक चीज़ याद रखिएगा कि इनकी जो मूर्ति हुई थी वो कब हुई थी? बहत्तर वर्ष की जब इनकी आयु थी, मतलब चार सौ अड़सठ बीसी में इनकी मृत्यु हुई थी। ठीक है, अगर हम बात इनकी जन्म की करते हैं तो इनका जन्म हुआ था 540 बीसी में। 540 बीसी में इनका जन्म हुआ कब था? कहाँ? कुंडल ग्राम में। ठीक है, इनके, इनसे और रिलेटेड अगर हम चीज देखेंगे तो महावीर जैन का बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। इनको 12 वर्ष की आयु में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कहाँ हुई थी? ऋजुपालिका नदी के तट पर, साल वृक्ष के नीचे। ठीक है, चलिए, और ये जैन धर्म के कौन से चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। अगर जैन धर्म के पहले तीर्थंकर की बात करें तो याद रखिएगा नाम ऋषभ देव था उनका। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirteen. Question number thirteen कह रहा है कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कालिदास ने लिखा है। ठीक है, और ये कुमार संभव में है क्या? शिव और पार्वती के पुत्र। ठीक है, शिव और पार्वती के पुत्र कार्तिकेय के जन्म की कहानी का वर्णन है इस कुमार संभव महाकाव्य में। ठीक है, अगर हम बात कालिदास की कर लेते हैं तो कालिदास से याद रखिएगा ये चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि थे। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबारी कवि थे ये। ठीक, अगर हम बात यहीं पे और ऑप्शंस की कर लेते हैं, अगर बाणभट्ट की बात करते हैं तो बाणभट्ट हर्ष के का दरबारी कवि थे, हर्षवर्धन के।
और इन्होंने ही हर्षचरित और कादम्बरी की रचना की थी। हर्षचरित और कादम्बरी की रचना इन्होंने ही की थी। अगर हम लोग बात यहीं पे हरिसेन की कर लेते हैं तो हरिसेन कौन थे? हरिसेन थे समुद्रगुप्त के दरबारी कवि, ठीक है। इनके द्वारा क्या रचित किया गया था? प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है। प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख जो था, और इसी में समुद्रगुप्त के विजयों का उल्लेख किया गया हुआ था। अगर बात हम यहीं पे चंद्रबरदाई की कर लेते हैं तो चंद्रबरदाई जो थे वो पृथ्वीराज द्वितीय का, पृथ्वीराज तृतीय के राजकवि थे और इन्होंने पृथ्वीराज रासो की रचना की है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है निम्नलिखित का सही कालानुक्रम क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए सबसे पहले ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। तो शिमला समझौता का अगर हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले अगर ताशकंद समझौता की बात करते हैं तो ताशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ में हुआ है, ठीक है। फरक्का समझौता की बात करते हैं तो फरक्का समझौता उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ है। भारत सोवियत समझौता की अगर बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ है। और शिमला समझौता की बात करते हैं तो शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है। अब इसके अकॉर्डिंग इसको अरेंज कर लीजिएगा। अगर शिमला समझौता की बात करते हैं तो शिमला समझौता भारत और पाकिस्तान के बीच 2 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ था। भारत सोवियत समझौता की बात करते हैं तो ये 9 अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ था। फरक्का समझौता की बात अगर करते हैं तो फरक्का समझौता 2 जुलाई उन्नीस सौ बहत्तर को इंडिया पाक फरक्का समझौता भारत और बांग्लादेश के बीच उन्नीस सौ पचहत्तर को हुआ था। और ताशकंद समझौता की अगर बात करते हैं तो 10 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था। उस समय भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है। और ताशकंद जो था वो सोवियत संघ में था, अभी वो वर्तमान में उज्बेकिस्तान में चला गया है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fifteen. Question number fifteen कह रहा है नीति आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा, इसमें क्या है, पहला ऑप्शन है नीति आयोग की प्रकृति स्वरूप विकेंद्रीकृत है। नीति आयोग में केंद्र सरकार और सभी राज्य सरकारों की सरकारी नीति निर्माण एवं क्रियान्वयन में हिस्सा लेती है। नीति आयोग में योजनाएं एवं नीतियों के निर्माण में विश्वविद्यालयों एवं शोध संस्थानों के विशेषज्ञों को भी शामिल किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इसमें तीनों सही है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड और थर्ड जो है वो तीनों सही है। अगर हम लोग बात नीति आयोग की कर लेते हैं तो ये एक जनवरी 2015 से लागू हुआ है, ठीक है। नीति का भी फुल फॉर्म भी कभी-कभी एग्जाम में पूछा जाता है, तो याद रखिएगा नीति का फुल फॉर्म है national institute for transforming India. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number sixteen. Question number sixteen कह रहा है नियोजित पूर्वापेक्षित समझा गया, ठीक है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, यानी कि उपयुक्त सभी। देखिए इसमें है क्या क्या, इसमें है संतुलित सामाजिक आर्थिक विकास के लिए, विकास के लाभ स्वरूप में विस्तृत करने के लिए, आंचलिक विषमताओं को दूर पर ध्यान दूर कर ध्यान केंद्रित करने के लिए, उपलब्ध संस्थानों के उपयोग को अधिकतम बनाने के लिए। तो ये सबके लिए है, इसलिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपयुक्त सभी। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारत में जीएसटी को लागू किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा एक सौ एकवां संविधान संशोधन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम लोग बात जीएसटी की कर लेते हैं तो सबसे पहले कहाँ लागू हुआ था? सबसे पहले फ्रांस में लागू हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। ठीक है, भारत में कब लागू हुआ है? भारत में लागू हुआ है ये 1 जुलाई 2017 से। और किस देश के मॉडल पे बेस्ड है हमारा जीएसटी? हमारा जीएसटी है जो कनाडा मॉडल पे बेस्ट है। ठीक है, और इसको रखा कहाँ गया है? इसको रखा गया है अनुच्छेद 279 के ए में, यानी क के तहत। अगर हम लोग जीएसटी परिषद की बात करते हैं तो जीएसटी परिषद जो होता है वो 33 सदस्यीय कमेटी है और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो हमारे तत्कालीन वित्त मंत्री होते हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है भारत में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में। ठीक है, और इसका श्रेय किसको जाता है? इसका श्रेय जाता है नॉर्मन बोरलॉग को, प्रोफेसर नॉर्मन बोरलॉग को। अब भारत में इसका जनक किसको बोला जाता है? एम एस स्वामीनाथन को। अगर भारत में पूछे तो एम एस स्वामीनाथन और ऐसे नॉर्मन बोरलॉग। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है थारू किस राज्य की प्रमुख जनजाति है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी उत्तराखंड। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड से एक और चीज याद रखिएगा कि यहाँ थारू जनजाति के साथ साथ कोय, मारा, नीति, ये सारे जनजाति छत्तीसगढ़ की ही हैं, उत्तराखंड की ही हैं। अगर हम बात छत्तीसगढ़ की कर लेते हैं तो छत्तीसगढ़ से याद रखिएगा गोंड, मुंडा, कमार। झारखंड की बात करते हैं तो झारखंड से याद रखिएगा संथाल, गोंड, मुंडा, बिरहोर। अगर बात आसाम से करते हैं तो आसाम से याद रखिएगा दिमारा, बोडो और लुसाई। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है किस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी रेगुलेटिंग एक्ट 1773। ठीक है, और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत 1774 ईस्वी में क्या हुआ था? कोलकाता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी और जिसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? सर एलिजा इम्पे।
सर एलिजा इम्पे, और इनके इनके साथ साथ तीन और न्यायाधीश भी थे, ठीक है। और ये एक चीज़ और याद रखिएगा, ये जो सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट था, इसी के तहत जो बंगाल का गवर्नर था उसको बंगाल का गवर्नर जनरल बोला जाने लगा था। और इस प्रकार से जो प्रथम गवर्नर जनरल हुआ वो हुआ था कौन? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग। क्लियर है? चलिए अगर हम यहीं पे और बात कर लेते हैं, जैसे कि अगर 1813 के चार्टर अधिनियम का बात करते हैं तो इसमें क्या हुआ था, कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया था। अगर बात हम लोग 1833 के चार्टर अधिनियम के करते हैं तो इसमें जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है संविधान के प्रारूप पर कुल कितने दिन बहस हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी 114 दिन। ठीक है, इसको बनाने में टाइम कितना लगा था? इसको बनाने में टाइम लगा था दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन। ठीक है, इस संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? अंतिम बैठक हुई थी 24 जनवरी 1950 को। ठीक है, और इसी दिन क्या हुआ था, राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति नियुक्त कर लिया गया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी जाम्बेजी नदी पर स्थित है। ठीक है, और ये जो जाम्बेजी नदी है वो है कहाँ? ये जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच है। ठीक है, जाम्बिया और जिम्बाब्वे के बीच है। अगर हम बात नील नदी की करते हैं तो नील नदी क्या उद्गम स्थल कहाँ है? विक्टोरिया झील है। विक्टोरिया झील से ये निकलती है और गिरती कहाँ है? भूमध्य सागर में जाके। अगर हम लोग नाइजर की बात करते हैं तो ये गिनी अफ्रीका से निकलती है और गिरती कहाँ है? गिनी की खाड़ी में जाके गिर जाती है। अगर हम लोग अमेजन की बात करते हैं तो ये अमेजन कहाँ से निकलती है? लेगो बिलफेरो से, और गिरती है कहाँ? अटलांटिक महासागर में जाके गिर जाती है। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है औरंगजेब ने सोलह सौ उनहत्तर में अपनी पहली पत्नी दिलाराम बानो बेगम की याद में बीबी का मकबरा बनवाया था, वो कहाँ स्थित है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी औरंगाबाद, जो कि कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, तो हुआ क्या था कि 1679 में ही उसने क्या किया था, जजिया कर को भी पुनः लागू किया था, और 1679 में ही क्या हुआ था, उसने अपनी बीबी का मकबरा बनवाया था। ठीक है, औरंगजेब की अगर बात करते हैं तो औरंगजेब को ही क्या बोला जाता है? जिंदा पीर बोला जाता है। ठीक है, और औरंगजेब से एक चीज और याद रखिएगा, इसने सिखों के नौवें गुरु गुरु तेज बहादुर की हत्या कर दी थी क्योंकि उनने इस्लाम मानने से इनकार कर दिया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ये यही होगा, बीबी का मकबरा। बीबी को मकबरा ही को ही क्या बोला जाता है? द्वितीय ताजमहल बोला जाता है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक संगीत वाद्य यंत्र बजाने में औरंगजेब की दक्षता थी? तो औरंगजेब क्या बजाता था? औरंगजेब बजाता था बीना।
ठीक है, लेकिन एक चीज और याद रखिएगा, कभी-कभी ये क्वेश्चन आ जाता है कि कौन से शासक ने दरबार में संगीत पर पाबंदी लगा दी थी, तो वो भी लगा दिया था औरंगजेब ने ही। ठीक है, और सबसे ज्यादा जो भारतीय शास्त्रीय संगीत थे उन पे सबसे ज्यादा पुस्तक भी लिखा गया था औरंगजेब के ही शासनकाल में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो इसका जो देखिए इसमें पहला है बादशाही मस्जिद लाहौर। ठीक है, तो इसको किसने बनवाया था? इसको बनवाया था औरंगजेब ने। फिर है एतमादुद्दौला का मकबरा, तो इसको बनवाया था किसने? नूरजहां ने। फिर है बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा किसने? अकबर ने। मोती मस्जिद आगरा शाहजहां ने। ठीक है, अगर बात करते हैं बादशाही मस्जिद लाहौर की, तो ये कब बनवाया था? औरंगजेब बनवाया था 1671 ईस्वी में बनवाना स्टार्ट करवाया था। दो साल इसको बनने में लगे थे और 1673 में ये बन के तैयार हो गया था। ठीक है, अगर हम लोग बात बुलंद दरवाजा की करते हैं तो बुलंद दरवाजा अकबर बनवाया था, और किस उपलक्ष्य में? जब अकबर गुजरात जीत लिया था तो गुजरात विजय के बाद इसने बुलंद दरवाजा बनवाया था। ठीक है, अगर हम लोग बात करते हैं मोती मस्जिद की, तो मोती मस्जिद को शाहजहां ने बनवाया था, और शाहजहां से याद रखिएगा शाहजहां के ही शासनकाल को स्थापत्य कला का स्वर्णयुग भी कहा जाता है। ठीक है, इसने मोती मस्जिद के साथ साथ दिल्ली का लाल किला, ताजमहल और दिल्ली का जामा मस्जिद भी शाहजहां ने ही बनवाया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है question number 27। Question number 27 कह रहा है औरंगजेब की 1707 में मृत्यु होने के बाद उसका कौन सा बेटा बहादुर शाह के नाम से भारत का सम्राट बना? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी मुअज्जम। ठीक है, बहादुर शाह का प्रारंभिक नाम क्या था? मुअज्जम था। औरंगजेब की मृत्यु कब हो गई थी? 1707 में, और इसको खुलदादा, खुलदाबाद में दफनाया गया था। ठीक है, जो अब क्या कहलाता है खुलदाबाद, अब रोजा के जगह नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो ये देखिए 26 वाला क्वेश्चन रिपीट है, तो इसको देख लीजिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा 28, निम्न में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी थाईलैंड जो है वो सार्क का सदस्य नहीं है। सार्क के अगर सदस्य की बात करते हैं तो याद रखिएगा सार्क में 8 देश हैं। कौन कौन है ये याद रखिएगा। सबसे पहला याद रखिए अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। ये 8 देश हैं सार्क में। ठीक है, सार्क की स्थापना कब हुई थी? 1985 में। सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ है? काठमांडू नेपाल में। काठमांडू नेपाल में। सार्क की अगर फुल फॉर्म की बात करते हैं तो सार्क का फुल फॉर्म है South Asian Association for Regional Cooperation.
क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है सूची एक को मुगल शासक को मकबरे के स्थान के आधार पर मिलाइए। तो इसको देखिए, अगर इसकी हम लोग बात करते हैं बाबर की, तो बाबर का था काबुल में। हुमायूं की बात करते हैं तो हुमायूं का था दिल्ली में। अकबर की अगर बात करते हैं तो अकबर का था सिकंदरा में, और जहांगीर की बात करते हैं तो जहांगीर का था लाहौर में। देखिए अगर हम लोग बाबर की बात करते हैं तो बाबर का जो ये काबुल है, ये बाबर को पहले आगरा में दफनाया गया था। आगरा में कहाँ? आराम बाग में। फिर बाद में इसके अनुसार, इसके इच्छा के अनुसार इसको काबुल में दफना दिया गया। अगर हम लोग बात हुमायूं की करते हैं तो हुमायूं की मकबरा को क्या माना जाता है? ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। क्लियर है? अगर हम लोग बात करते हैं अकबर की, तो अकबर को सिकंदरा में दफनाया गया था और अकबर की मृत्यु 1605 में आगरा के निकट सिकंदरा में हुई थी। अगर हम लोग बात करते हैं जहांगीर की, तो जहांगीर का लाहौर में था और ये जहांगीर का मकबरा बनवाया था किसने? नूरजहां ने। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है निम्न में से कौन सा ग्रह सूर्य का एक परिक्रमण करने में सबसे अधिक समय लेता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बृहस्पति। क्यों? क्योंकि ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह भी है। ठीक है, ये सूर्य की परिक्रमा करने में सब लमसम लमसम बारह वर्ष का टाइम ले लेता है। ठीक है, और ये अगर पूछे कि अपनी धुरी पर चक्कर लगाने में सबसे कम समय कौन लेता है, तो ये बृहस्पति ही लेता है। अपनी धुरी पर मात्र दस घंटा में ये चक्कर लगा लेता है, लेकिन सूर्य पर ये सबसे ज्यादा बारह वर्ष लेता है। ठीक है, अगर हम लोग बात यहीं पे और ऑप्शन की करते हैं, अगर बुध की बात करते हैं तो ये सूर्य का सबसे नजदीकी ग्रह है और ये सबसे छोटा ग्रह भी है। अगर शुक्र की बात करते हैं तो शुक्र ये पृथ्वी का सबसे निकटतम है, ठीक है, और सबसे गर्म ग्रह भी है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है राष्ट्रकूट वंश को किसके द्वारा उखाड़ फेंका गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी तैलप द्वितीय के द्वारा। ठीक है, तैलप द्वितीय थे कौन? ये कल्याणी के चालुक्य वंश, याद रखिएगा कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना इन्हीं ने की थी, तैलप द्वितीय ने। ये राष्ट्रकूट वंश को खत्म कर दिया था और कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है, अगर हम लोग बात राष्ट्रकूट वंश की कर लेते हैं तो राष्ट्रकूट वंश के संस्थापक कौन थे? दंती दुर्ग। और इसकी राजधानी कहाँ थी? मान्यखेत। और इसी वंश का मतलब राष्ट्रकूट वंश का ही एक राजा था, उसका नाम था कृष्ण प्रथम। ठीक है, और इसी कृष्ण प्रथम ने एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty three. Thirty three कह रहा है चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय ने किस नदी के किनारे हर्षवर्धन को हराया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ताप्ती नदी के किनारे। ठीक है, अगर हम लोग बात पुलकेशिन द्वितीय की कर लेते हैं तो पुलकेशिन द्वितीय कौन था? वातापी के चालुक्य वंश, वातापी के चालुक्य वंश का शासक था और इसने हर्षवर्धन को हराकर परमेश्वर की उपाधि ली थी।
ठीक है, परमेश्वर की उपाधि ली थी पुलकेशन द्वितीय ने। ठीक है, पुलकेशन द्वितीय की अगर बात करें तो इसने नरसिंह बर्मन प्रथम को भी हराया था और इसकी राजधानी जो थी बादामी उस पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, एक और चीज पुलकेशन द्वितीय से याद रखिएगा, एहोल अभिलेख। एहोल अभिलेख का भी संबंध जो है वो पुलकेशिन द्वितीय से ही है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है question number forty four, thirty four. Thirty four कह रहा है अल्बुकर्क ने गोवा को किससे छीना था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी बीजापुर के सुल्तान से। उनका नाम क्या था? उसका नाम था यूसुफ आदिल शाह। यूसुफ आदिल शाह। और कब जीता था? 1510 में। ठीक है, अगर अल्बुकर्क की बात करते हैं तो ये 1509 में अल्फांसो द अल्बुकर्क भारत, भारत में पुर्तगालियों का वायसराय बनकर आया था और 1510 में यूसुफ आदिल शाह से गोवा को छीन लिया था या जीत लिया था। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 35, नीला थोथा क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्लू वाइट्रोल यानी कॉपर सल्फेट। ठीक है, सी यू एस ओ फोर, इसको ब्लू वाइट्रोल भी कहा जाता है, मतलब नीला थोथा। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty six. Question number thirty six कह रहा मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। ठीक है, मतलब इसका कहने का सिंपल सा मतलब है कि कुछ लक्षण जो होंगे वो राज अर्थव्यवस्था के और कुछ लक्षण जो होंगे वो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के होंगे। और भारत में भी क्या है? भारत में भी मिश्रित अर्थव्यवस्था ही है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक हड़प्पा सभ्यता की पूर्वी सीमा का निर्धारण करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, आलमगीर। देखिए इसको अच्छे से थोड़ा समझिएगा, मैं समझाने का कोशिश करता हूँ। अगर हम लोग बात करते हैं तो नॉर्थ में, ठीक है, उत्तरी में अगर बात करते हैं हड़प्पा सभ्यता की, तो उत्तरी जो इसका पॉइंट था वो था मांदा। कहाँ था मांदा? जम्मू कश्मीर में। क्लियर? और कौन से नदी के किनारे था? चिनाब नदी के किनारे। अगर हम लोग ईस्ट की बात करते हैं, जो ये क्वेश्चन में पूछा है पूर्वी सीमा की बात करते हैं, तो पूर्वी सीमा था आलमगीरपुर। कहाँ है? यूपी में। कौन से नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे। अगर हम लोग बात दक्षिणी की करते हैं, साउथ की, तो कौन था? दाइमाबाद, महाराष्ट्र में। ठीक है, कौन से नदी के किनारे? गोदावरी नदी के किनारे। अगर हम लोग बात वेस्ट में कर लेते हैं, पश्चिम में, तो पश्चिम में था कौन? सुक्तागडोर। कहाँ? बलूचिस्तान में। और कौन से नदी के किनारे? दासक नदी के किनारे। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। अगर हम लोग बात करते हैं तो ये इसकी जो नॉर्थ से साउथ जो लंबाई थी वो था 1400 किलोमीटर।
और ईस्ट से वेस्ट जो है वो है 1600 किलोमीटर हड़प्पा सभ्यता का। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है निम्न में से किस देश ने हाल ही में अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी चाइना। और इसका नाम क्या है? इसका नाम है ए आर पाँच सौ सी, ए आर पाँच सौ सी। और इसको बनाया कौन है? इसको बनाया है एक चाइना की कंपनी है aviation industry corporation of China, इसके द्वारा ये विकसित है ए आर पाँच सौ सी। चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस संस्था के साथ खेलों और शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए समझौता किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है आई ओ सी यानी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। ठीक है, अगर हम लोग बात आई ओ सी की कर लेते हैं तो आई ओ सी का हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। ठीक है, अगर हम लोग बात डब्ल्यू एच ओ की करते हैं तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर भी जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number forty. Question number forty कह रहा है इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे यानी अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी 25 मई को मनाया जाता है। ठीक है, अगर बात करते हैं इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रन डे की तो इसको बना मनाने की घोषणा उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। किसके द्वारा? उस समय जो अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति थे, ठीक है, उनके द्वारा किया गया था, जिनका नाम था रोनाल्ड रीगन। रोनाल्ड रीगन के द्वारा किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में, तब से लेके आज तक ये मनाया जा रहा है। ठीक है, अगर हम लोग यहीं पे बात कर लेते हैं मई से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट दिवस के, तो आप याद रखिएगा एक मई को मनाया जाता है मजदूर दिवस, तीन मई को मनाया जाता है प्रेस स्वतंत्रता दिवस, आठ मई को मनाया जाता है रेड क्रॉस दिवस, इकतीस मई को मनाया जाता है तंबाकू निषेध दिवस। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट डेज हैं मई से, उसको आपको याद रखना होगा। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। चलिए।